नमस्कार, MV Health Tips channel में आपका स्वागत है दोस्तों, निम्मू एक ऐसा फल है जिसे कई तरह के इस्तिमाल में लाया जाता है फिर चाहे सेहत बनाने की बात हो या फिर तोचा की खुबसूर्ती बनाने को निम्मू से हमें अद्बूत फायदे मिलते हैं निम्मू के अंदर विटामिन्स और मिनरल्स परिचूर मातरा में पाये जाते हैं जो कि हमारे मेटाबॉलिसम को मजबूत बना कर हमारे पेट, लिवर और तोचा को लंबे समय तक जवान बना कर रखते हैं निम्मू का इस्तिमाल करने के बाद उसके छिलके फेक देना एक आम बात है लेकिन कई लोगों को पता नहीं होता कि एक पूरे निम्मू में सबसे ज्यादा पोशक तत्तो उसके छिलकों में ही मौजुद होते हैं लेकिन जो फाइदे हमें निम्बू के रस से मिलते हैं उससे कई जादा लाब हम निम्बू की छिलके से ही प्राप्त कर सकते हैं। इसके अंदर विटामिन और मिनेरल्स की मात्रा इतनी अधिक होती हैं कि यह हमारी तवचा के साथ साथ कई तरह की बिमारियों में अलग अलग तरीकों से उप्योग में लाया जा सकता है। निम्बू के छिलकों का इस्तिमाल हमारी तवचा और अलग अलग बिमारियों के लिए किस तरह से किया जा सकता है। निम्बू के छिलकों से बना तेल निम्बू के छिलकों पर छोटे छोटे छिद्र पाये जाते हैं। इन छिद्रों में मौजुद आउयल के अंदर विटामिन सी और सिट्री नेला की मात्रा अधिक होती है। जो की तवचा का रंग निखारने, दाग धबो को खत्म करने, मास पेशियों को आराम पहुचाने और खास कर जोडों के दर्दे में बहुती अधिक फायदे मंद होता है। निम्बू के छिलकों का तेल बनाने के लिए सबसे पहले 2-3 निम्बू की छिलकों की उपरी परत को छिलकर निकाल दें और फिर इसे 30-40 ml ओली वाइल याने की जेतुन का तेल के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लें। इसके बाद इसे प्लास्टिक के जार या बरतन में ढखकर एक हपते के लिए रख दें और एक हपते बाद इसका इस्तिमाल करें। निम्बू के छिलके और ओली वाइल से बना यह तेल जोडों के दर्द और तवचा के लिए बहुती फायदे मंद होता है। जिन लोगों को कमर, हड़ियों, जोडों में अक्सर दर्द रहता है तो उन्हें उस दर्द से तुरंत राहत पाने के लिए इस तेल का इस्तिमाल जरूर करना चाहिए। रोजाना रात को इस तेल से 10-15 मिनट तक मालिश करें और रात भर उसे उसी जगहां पर लगा रहने दें। उसके बाद सुबह उटकर गरम पाने से धोलें। जोडों तथा मास पेसियों का दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। लगातार इसका इस्तिमाल करते रहने से दर्द की भी समस्या हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगे। इसके साथ ही तोचा पर मौझूद काले दाग धब्बे भी और निशान के लिए भी तेल का इस्तिमाल भी किया जा सकता है। इसके अलावा निम्बू के छिलकों को सुखा कर भी कई तरह के इस्तिवाल में लाया जा सकता है। यूज की हुए निम्बू के छिलके को अच्छी तरह से धूप करके साफ कर ले। और 3-4 दिन तक धूप में सुखा करके मिक्सर में चला करके इनका पाउडर बना ले। निम्बू के छिलके के पाउडर को चीनी, शहद और बादाम या जैतुन तेल के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर ले। फिर इस तैयार मिश्रण से अपने चेहरे पर करीब 5 मिड़ तक हलके मसाज करके इसे 10-15 मिड़ तक अपने चेहरे पर लगा रहने दे। इसके बाद उसे नॉर्मल पाने से धोलें। नेम्बू के छिलकों में मौजूद सैट्रिक एसिट हमारी तवचा से डैट इसकिन निकाल कर हमारे इसकिन को स्मूथ और किलियर बनाती है। रोजाना इसका इस्तिमाल करते रहने से तवचा सौट और चमकदार बनते जाती है। पाने से धोलें। लगातारी से इस्तिमाल करते रहने से चहरे तथा तथा तवचा पर मौजूद पिंपल्स पूरी तरह से खतम हो जाते हैं। इसके अलावा नेम्बू के छिलकों का इस्तिमाल तवचा पर मौजूद रोम छिद्रों के लिए भी किया जा सकता है। साथ ही पेट की तेजी से चर्वी घटाने, पीले दांत तथा नाखुनों के लिए ताजा निम्बू के छिलके बहुती लापकारी होते हैं। निम्बू के इस्तिमाल के बाद उसके बचे हुए छिलकों पर थोड़ा सा नमक डाल कर दातों तता नाखुनों पर घगडने से पीले पन की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पाया जा सकता है। इसके अलामा वजन घटाने के लिए एक ग्लास पाने में पांस से छे निम्बू के छिलके और एक चम्मच चीरा डाल करके इसे दस मिनट तक उभाल लें। फिर ठंडा हो जाने के बाद इसका सेवन करें। निम्बू के छिलकों के अंदर पैक्टी नामक तत्व पाये जाता है जो कि हमारी शरीर के शुगर लेवल को पूरी तरह से कंट्रोल में कर देता है। इसी वज़ा से पेट की चरबी भी तेजी से कम होने लगती है। निम्बू के छिलकों से बने इस ड्रिंक का हफ्ते में दो से तीन बार इस्तिमाल किया जा सकता है। की उस जगह से चीटियां हमेशा हमेशा के लिए गायाव हो जाएंगे। आज की वीडियो में बताएगे किसी भी नुसके का इस्तिमाल अपने चेहरे की तोचा पर करने से पहले अपने हाथ की तोचा पर इसका इस्तिमाल करके जरूर देखें। ताकि इससे यह पता चल जाए कि निम्बू आपकी तोचा पर शूट हो रहा या नहीं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे नए नूसके के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यभाद।